बैसे ठाउंड एक विशिष्ट और आकरशक नसल है जो अपने लंबे कानों, जुकी हुई आँखों और छोटे पैरों के लिए जानी जाती है। फ्रांस में उत्पन, इस नसल को शुरुआत में खरगोश जैसे छोटे खेल के शिकार के लिए विक्सित किया गया था, क्योंकि इसकी सुंधने की क्षमता ब्लड हाउंड के बाद दूसरे स्थान पर है। बैसे ठांस की विशेषता उनकी शक्तिशाली, जमिन से नीचे की सनरचना है, जो उन्हें जमिन के करीब अपनी नाग से गंद को ट्रैक करने की अनुमती देती है। अपने छोटे कद के बावजूद, वे आश्चर्यजनक रूप से भारी, मजबूत और मानसल शरीर वाले हैं। बैसेट हाउंस के बारे में एक आश्चर्यजनक तथ्य उनकी गंद की भावना है, उनके पास लगभग 220 मिलियन गंद रिसेप्टर्स हैं, जो उन्हें लंबी दूरी और चुनोती पूर्ण इलाकों में गंद को ट्रैक करने में अविश्वसनिय रूप से कुशल बनाते है एक और दिल्चस्ट विशेश्टा उनके लंबे कान है, जो गंद को उनकी नाक तक पहुंचाने में मदद करते हैं, जिससे उनकी ट्रैकिंग शमता बढ़ जाती है बैसेट हाउन्स अपने सौमे और मेत्री पूर्ण स्वभाव के लिए जाने जाते हैं, जो उन्हें उत्कृष्ट पारिवारिक पालतू जानवर बनाता है वे अपेक शाकृत कम उर्जा वाले कुट्ते भी हैं, जो जो जोरदार व्यायाम के बजाए एक मीनान से टहलना पसंद करते हैं उनकी विशिष्ट शाल, या, बे, अद्वितिय है और काफी तेज हो सकती है, ये विशेष्टा उन्हें शिकार के दिनों से विरासत में मिली है अपनी कुछ हद तक दुखद अभिव्यक्ती के बावजूद, बैसे ठाउन्स आमतोर पर अच्छे स्वभाव वाले और स्ने ही होते हैं, जो अक्सर अपने परिवारों के साथ मजबूत बंधन बनाते हैं